में के पास अगर खोने के लिए कुछ भी ना हो तो बहुत ही डिंजरस बन जाता है आज के हमारी मूवी में एक छोटी सी लड़की को किड्नैप कर लिया जाता है और एक परफेक्ट किड्नैपिंग है आज मैं आपको एस्प्लेंट करने वाला हूँ बिना किस दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा में कैरेक्टर जिसका नाम है जो एक छोटी लड़की के मदर के साथ एक गाड़ी में बेठा हुआ था एक्चुली जो ने इसकी बेटी को किड्नैप कर लिया है अब उसे सब कुछ पैसे मिल चुके है तो ये मदर बहुत ही वरीड होती है उसे लगता है शायद जो ने उसकी बेटी को मार डाला जो ने का मैंने कभी भी किसी भी छोटी लड़की को हर्ट नहीं किया ये मदर जो को मारने लगके जो कहता है हमारे बीच के last 24 hours अच्छे थे अब ऐसा कुछ भी मत करना जिससे मैं अपना mind change कर दू थोड़ी दिर में जो को अपने partner Marvin का call आया वो फिर mother को कहता है इस playground में तुमारा बेटा खेल रहा है mother को भी उसका बेटा मिल गया अपने एक scene में हमें एक happy family दिखाई जाती है mother का नाम है Karen, father का नाम है Will उनकी एक छोटी बेटी है जिसका नाम है Abby Will एक anesthetologist doctor है और एक conference के लिए अपने plane से जा रहा था क्योंकि उसे वो fly करना आता है उसी को छोड़ने के लिए Karen और Abby उसके साथ आये थे अपनी बेटी से वो बहुत प्यार करता है उसे हग करकर वो plane में बेट के जाते जाते plane को move भी करता है क्योंकि उसकी बेटी को देखना अच्छा लगता है एक बहुत ही happy family है इसकी बात Karen और Abby ये घर पर आये जैसा इनका हमेशा का routine होता है वैसा है वो continue करते है अचानक से जो और मार्वेन ये उसके घर पर बोज़ के Abby दूसरे रूम में थी उसे आकिला देख जो और मार्वेन उसे बेहुश कर देते है जो घर में रुकता है और मार्वेन Abby को लेकर चला गया Karen Abby को आवाज लगाती है Karen को इस सब के बारे में पता ही नहीं था उसे लगा कि Abby टीवी देख रही है उसने आवाज लगाया पर Abby का कोई भी आवाज नहीं आया वो सारे घर को चेक करती है पर उसे कुछ भी नहीं देखता वो बहुत ही ज़ादा डर गई जल्दी से जाकर अपने कबर में से गण निकालेती है यहाँ से भागने के लिए दोर के पास आए जहाँ पर लिखा है कि एक बहुत ही बैड आइडिया है उसके पीछे जो खड़ा था Karen डर कर उस पर गण लगाती है जो गहता है एक बहुत ही बैड आइडिया है तुम्हारी बेटी मेरे कजन के साथ है अगर हर 30 मिनिट्स में मैंने उसे फिरसे कॉल नहीं किया तो तुम्हारी बेटी को मार डालेगा तुम वरी मत करो एक परफेक किड्नैपिंग है जैसा मैं चाहूंगा वैसा ही नेक्स 24 अवर्स में होने वाला है कैरन डिस्टब हो चुकी थी और अब भी गन उसकी जो पर थी जो कहता है अगर तुमने शूट किया तो उस गोली से दो लोग मरेंगे मैं और तुम्हारी बेटी ये सुनकर कैरन शान्त हो गई जो ओपरजिनेट उठा कर उससे गन ले लेता है जो ने उसे अशूर किया तुम्हारी बेटी को कुछ भी होने नहीं वाला जीने भी हमें किड्नैप किया था अब वो आराम से खेल रहे है सब पैरेस ने हमारे रूल्स फॉलो किये थे तुम्हें भी वही करना चाहिए इसके बाद वील अपने कॉन्फरेंस में पहुच चुका है निकसिन में फिर से हम कैरन और जो देखते है कैरन जो से बुश्ती है तुम अभी के अभी सब पैसे क्यों निले लेते जोने का जनरली कोई भी किड्नैविंग सक्सेस नहीं होती इसका रिजन यह ही होता है कि किड्नैप जल से जल पैसे चाहते है हमने अब तक 4 किड्नैविंग की FBI हमें अब तक पकड़ नहीं पाई ये जो मेरा प्लान है, एक मशीन की तरह है अगर तुमने कुछ भी करने की कुशिश के, तो सब कुछ भी गड़ सकता है जो ने का, नेक्स 24 अवर्स में सब कुछ ठीक हो जाएगा सब कुछ प्लान से चल रहा है Karen कहती है वो 24 अवस जी नहीं सकतीं उसे अस्तमा है जो गो इसके बारे में कोई भी आईडा नहीं था Karen ने उसे प्रूव किया तो वो भी डर जाता है उसने फिर Marvin को कौल लगा ये सब प्लैन में नहीं था पर फिर भी उसे करना पड़ता है वो मारविन से पुछता है क्या अभी अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ बेहोश थी पर अभी भी जिन्दा थी इन सब के जान में जान आई है कैरन जो से कहती है मुझे उसके पास लेकर चलो उसे हम मेडिसन देखर वापस आ जाएंगे जो बुछता है मुझे इसके बदले में क्या मिलेगा क्या रंग कहती है तुम जो चाहे वो मैं करने के लिए रेडी हो इसके पैरलल में विल को हम लेक्चार देता हो देख सकते है ओडियंस में एक लेडी थी जो सिर्फ उसे ही देख रही थी वो जब अपने होटेल रूम बहुचा तो वो भी उसके पास आ गए वो उसके साथ इंटिमेट होना चाहती थी विल कहता है कि मैं मैरेड हो यह सब कुछ कर नहीं सकता इस लेडी का नाम था शेरिल और वो कहती है तुम्हारी बेटी को हमने किड्नाप कर लिया है जल्दी से रूम में चलो जो भी मैं कहूंगी यह सब तुम्हें करना पड़ेगा विल जल्दी से भाग कर डोर बन करने की कोशिश करता है पर चेरिल ने उसे कंट्रोल में कर लिया उस पर वो गन लगाती है उसने कहा कि अगर तुमने पुलिस को कॉल किया तो हम तुम्हारी बेटी को मार डालेंगे अगर तुमने मुझे कुछ किया और मैं 30 मिनिट में कॉल आंसर नहीं कर पाई तो भी तुम्हारी बेटी मर जाएगी इतनों कल जाकर अपने यहां के लोकल बैंक से 250 के डॉलर्स निकालोगे विल कहता है यह बहुत ही सस्पिशेस लगेगा शेरिल कहती है कि इसकी वरी मत करो हमें पता है तुम हमेशा पेंटिंग बाई करते रहते हो यही रीजन तुम बैंक को बता देना विल कहता है मैंने तुम्हारा फेज देख लिया है तुम मुझे जिन्दा छोड नहीं सकते शेरिल कहती है अगर तुमने कुछ भी किया तो मेरा पार्टनर आखकर तुम्हारी बेटी को मार कर चला जाएगा नेक सेन में हम एबी को मार्विन के साथ देखते है एबी को होश आया उसकी मदर आसपास नहीं थी तो बहुत है डिस्टरब होके मार्विन उसे समझाता है सिर्फ आज रात के लिए तुम्हें मेरे साथ रहना पड़ेगा एबी बहुत रोती है इसके बाद शेरिल ने जोग को कॉल लगया वो गहती है कि वील जरा स्मार्ट है वो ट्रवल क्रेट कर सकता है जो उसे फोन पर बात करता है कहता है तुम्हारी वाइप मेरे पास है अगर तुमने कुछ भी उल्टा सिदा किया तो मैं एक जटके में उसे मार डालूंगा उसने फिर कैरन और विल की बात करवाई कैरन विल से कहती है मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी विल जो को एबी की सिच्वेशन समझाने के कोशिश करता है जो निका जैसा मुझे सही लगेगा वैसे है मैं सब चीज़े करूंगा इसके बाद जो कैरन जाकर एबी को मिलने वाले थे उसे हो मेडिसिन दे देंगे अचानक से एबी को अस्तमा का अट्याक आ गया कैरन मार्विन को कहती है कि उसे थोड़ी सी कॉफी दो इससे उसे सही लगेगा थोड़ी देर के लिए ये प्रॉलम सौल हो गया इसके बाद कैरन और जो गाड़ी में थे जो बोचता है तुम डॉक्टर से मिली कैसे थी मुझे गेस करने दो तुम नर्स थी वेल से मिली उसे डॉक्टर बनने के लिए सब पैसे तुमने ही दिये कैरन सब्राइस थी जो को इस सब बाते पता है इसके बाद ये एबी के पास भोज गए मार्विन भी एबी को अपने घर से दूर एक स्पोर्ट पर लेकर आया था क्यारन एबी से मिली और एबी रो रही थी क्यारन कहती है सब कुछ ठीक हो जाएगा जैसा मार्विन कहेगा वैसा है तुम सब करना अगर बाद रूम जाओ की तो उसके साथ मत जाना वो एबी को उसे कहा रखा है इसके लोकेशन पूछ रही थी पर एबी को कुछ भी पता नहीं इन्होंने मेडिसिन एक्चेंज कर लिये पर क्यारन एबी से दूर जाने के लिए बहुत स्रगल करती है जो कहता है कि सब कुछ में ठीक कर रहा हो इस सीचेंज को कंट्रोल में ही रखो जो ने विल को कॉल किया उसे मेडिसिन के बारे में बता दिया विल बहुत ही डिस्टरब हो चुका था वो रोने लग गया था शारल उसे टिशू बेपर देती है तो उस पर चेड़ कर उसे हो मारने लगता है शारल के कबड़े फट गए थे तो रुक कया कहता है तुमें थो बहुत सारी मार पड़ी है क्या तुमें कोई मारा करता है इस सबसे निकलने में मैं तुमारी हेल्प कर सकता हो शारल कहती है सब कुछ प्लैन के मुदावित चल रहा है कोई भी प्रॉल्लम नहीं होगा एबी ने जो और मार्विन को बात करते हो सुना था वो किसी केटी की बारे में बात कर रहे थे मार्विन को लगता है कि एबी भी केटी की तरह ही है तो इसके बारे में एबी ने मार्विन से पोचा वो बोचती है क्या हो तुमारी डॉक्टर थी मार्विन कहता है क्यों मेरी फैमिली थी इसके बाद शेरियल ने जो को कौर लगा कहा कि डॉक्टर ने मुझे मारा है जो विल से बात करता है कहता है कि ये सुनो उसने कैरन को जोर से मारा और कहा मेरी वाइफ को हट मत करना वरना वही मैं तुम्हारी वाइफ के साथ भी करूँगा जो ने कैरन को सौरी कहा वो गहता है कि मुझे वो करना ही पड़ा वो उसे मलवेगरा लगा रहा था तब है उसे किस करने लग गया अचानक से कैरन की नेवर वहाँ आज आती है जो गहता है चल दी से उसे यहाँ से बाहर भेज़तो कैरन नेवर से बात करती है पर नेवर ने जोग को देख लिया था कैरन कहती है जो विल का ही एक कलीक है नेवर ने पुछा तुम विल से मिले कहा थे जो इसके बारे में पता नहीं पाता कैरन कहती है कि विल को नहीं जानता ये मेरा फ्रेंड है याने कि उसका उसके साथ अफेर जल रहा है उसकी नेवर सपराइस हो गए वो गयती है, मुझे पता नहीं था तुम में और विल में कुछ प्रावलम्स है इसके बाद यहां से चली जाती है जो कैरन से गहता है तुम्हारी नेवर अभी भी हमको देख रही है वो शने उसे किस कर लिया और वहाँ कोई भी नहीं था विल शेरिल के बॉड़ी पर एकसकार नोटिस करता है वो गयता है तुम्हें भी एक बेबी है तुम्हें ऐसा कर कैसे सकते हो इसके बाद जो चाहता था कि वो कैरन के साथ इंटिमेट हो क्यारन को भी वो जो भी कहता है वो सब करना पड़ेगा वो अपने कपड़े चेंज करने के लिए बेडरू में गया तभी कैरन इंटरनेट से कॉन्टाक करने की कोशेश करती है पर इसकी वायस कट थी जो क्यानी के बाद कैरन उससे फुच्छती है तुमने हमें चूस क्यों किया जो कहता है सब लोग को डॉक्टर होना पड़ता है उनकी वाइफ तुमारी तरह प्रिटी होने चाहिए कैरन पुछती है हमारे नाम तुमें मिले कैसे जो कोई भी आंसर नहीं देना चाहता वो कैरन को एभी के रूम में लेकर गया कहता है अगर तुम चाहती हो कि एभी सही सला मत रहे तुमें जो कहूंगा यही सब तुमें करना पड़ेगा वो उसे फिर कपड़े निकालने के लिए कहता है कैरन ने कहा कि मुझे शरम आती है मैं बात्रूम में जाकर निकालती हूँ बात्रूम में उसने सब कुछ चीजे ढूंडी उसे विल का एक स्कैपल मिल गया यसे अपने कपड़ों में छुपा लेती है इसी के पैरलल में हम देखते हैं कि अभी मार्विन को बताती है मुझे ज़रा भूक लगी है मार्विन उसके लिए पॉपकॉन बना रहा था तबी टीवी के आवाज में एभी जल्दी से वहाँ से भाग गई मार्विन को इसके वारे में कुछ भी पता नहीं चला इसी के पैरलल में कैरन जो के साथ इंटिमेट होने लग गई जब जो का ध्यान नहीं था तो जल्दी से वह स्कैपल निकाल लेती है उसने स्कैपल जो के आवजार पर लगाया वो कहती है कि मार्विन को कॉल लगाओ वरना तुमारा इंस्ट्रूमेंट में काट दूंगी उसे अभी क्या भी यहाँ बुलाओ जो मार्विन को कॉल लगाता है पर मार्विन एभी को ढूणनी पा रहा था वो कॉल उठा था नहीं यह सब बात सुनकर कैरन डिस्टब हो गई जो अपने आपको प्रोटेक करने के लिए कैरन को मारता है पर कैरन ने उसके लेक्स पर एक बड़ी सी जखम कर दी थी वो जल्दी से भाग कर बात्रूम में गई उसने अभी को कॉल लगया अभी कहती कि मैं जंगल में हूँ कहा है उसे पता नहीं कैरन बताती है कि जल्दी से हाइवे की तरफ भागो पुलिस को कॉल कर दो वहाँ पर कोई ना कोई तुम्हें हेल्प कर देगा पर तभी मार्विन ने अभी को ढून लिया फिर से सब सिचुएशन जो की कंट्रोल में आ चुकी थी कैरन ने बात्रूम से वील को मैसेज कर दिया था कैती है कुछ न कुछ तो गड़बड है जो तुम्हें होस्पिटल से जानता है वील के पास एक एनस्थिश्या था वो फिर शेरल के पास आया वो कहता है अगर मैंने तुम्हें इंजेक किया तुम साज भी ले नहीं पाऊगी तुम्हारी सारी बोड़ी पैरलाइज हो जाएगी मुझे तुम बता दो कि मेरी बेटी कहा है शेरल मानती नहीं तो जल्दी से उसे अनस्थिश्या दे ही देता है शेरल को बहुत तकलीफ होती है वो मरने से पहले डॉक्टर ने उसे अनस्थिश्या दिया शेरल कहती है जब तुमने मेरी बेटी को मारा क्या उसे भी ऐसा ही लग रहा था शेरल अपनी बेटी की फोटो विल को दिखाती है विल उसे पहचान लेता है कहता है ये मेरी गल्दी नहीं थी सर्जन ने तो शेरल को यहीं बताया था विलने का यह एक्चुल में सर्जन की गल्दी थी पर वो cover up करने के लिए उसने सब कुछ मुझ पर डाल दिया मेरी भी एक बेटी है मैं कभी भी ऐसा कुछ कर नहीं सकता जो फिर केरन को उसे मलम पट्टी करने के लिए कहता है उसे मार्विन को कॉल करने का टाइम हो चुका था पर केरन में उसे कट किया तो उसे सजाओ दे रहा था कॉल आया नहीं तो मार्विन एबी को मारने वाला था तब ही जोग को ज़रा बुरा लगा उसे कॉल कर देता है मारविन कहता है फिरसे ऐसा कुछ भी मत करना मैं उसे मारने वाला था इसके बाद हम देखते है शारल ने विल को एबी की एपरोक्जिमेट लोकेशन बता दी है विल के कॉंटेक अच्छे थे उसका फ्रेंच जो टेलीकॉम कमपनी में काम करता था उसे कॉल किया वो कहता है अपने बॉस को बोल कर प्लीज इस नमबर को ट्रेस करवाओ पुलिस को कॉल मत करना क्योंकि मेरी बेटी किर्णाब हो चुकी है अब रात बीच चुकी है विल के फ्रेंच को लगता है कि उन्हें पुलिस को कॉल कर देना चाहिए जल्दी से शैरिल फोन कट कर देती है कहती है सब कुछ प्लान की मतावी चल रहा है अगर कुछ गड़बर हुई तो विल तुम्हारी बेटी को मार डालेगा इसके बाद जो कैरन को लेकर उनकी लोकेशन पर जा रहा था जो नोटिस करता है कि उनके उपर हिलिकॉप्टर है उसने एक ब्लैंड मनाया वो एक अंडरगराउंड पार्के में जाकर दुसरी गाड़ी ले लेता है उसका शक्स ही था अब नेक्स गाड़ी में उसे कोई भी हिलिकॉप्टर फॉलो नहीं कर रहा नेक्सेन में विल जब बैंक में पैसे लेने के ले गया तो FBI अल्रेड़ी वहाथ है विल के फ्रेंड ने उन्हें कॉल कर दिया था वो खहता है सब कुछ ठीक हो जाएगा ये पैसे तुम लेकर जाओ सिर्फ एक वायरलेस माइक तुम पहनना इससे हमें सब कुछ पता चलता रहेगा इसके बाद विल ने शारल को कॉल लगया वो खहता है प्लैन चेंज हो चुका है अब हमारी लोकेशन पर तुम फ्लाइट से आना हम तीनों मिल नहीं सकते हैं शारल कहती तुम ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं अब इस बार क्या हुआ जो गहता है ये सब मेरे रूल से है तुम फॉलो करना मेरे पास तुमारी लेक सप्राइज है शारल को लगता है ये जो अब अब अबी को मार डालेगा वो डर गई थी वो डारेक्ली मार्विन को कॉल लगाती है उसे बता देती है प्लीज अबी को बचा लो विल ने शारल को का मुझे मेरे प्लेन के पास लेकर चलो वो प्लेन से जल्दी से विल को ढून सकते है फिर से जो ने विल को कॉल लगाया था जो को वो प्लेन में है ये समझ में ना है इसलिए अपने plane का engine burn कर देता है plane नीचे गिर रहा था वैसे यो दोनों बात करते है जो कहता है तुम अपने hotel में रहना कुछ भी करना मत विल सब के लिए हा कहता है phone खतम होने के बाद विल ने जैसे दैसे फिर से अपने plane को control में कर लिया fly करते हुए जो जीस road बर है वही बर विल पहुच जाता है जो पैचान गया कि डॉक्टर ही है वो कुछ करे इससे पहले केरनों से मारने लग जाती है काड़ी out of control हो गई और रस्ते की नीचे गिर गई विल सारी टाफिक रोकने के लिए अपने plane को रस्ते परी लैंड कर देता है उसके plane से एक गाड़ी टकरा कही थी यह plane फट सकता था पर वो बज गया जल्दी से भाग कर वो जो की कार के पास आया यहाँ पर कैरन बेहुच पड़ी थी जो विल को देखकर उसके पैर पर गोली मार देता है उने का कि मुझे पूरी लाइफ में हर दिन जिस तरीके से लगता रहता है यही feeling पूरी लाइफ तुमें आएगी विल ने उसे समझाने की कोशिश की कि मैंने तुमारी बेटी को मारा नहीं था पर जो किसे भी बात को मानता नहीं जो बाग कर शेरिल के पास आया और शेरिल के साथ ही एबी थी वो से कहता है अब हम तीनों एक साथ रहेंगे यानि कि अपने साथ एबी को भी भगा कर लेकर जाने वाला था शेरल कहती कि यह सब गलत है हमें कर नहीं सकते जो उसे समझाता है कि हम फैमिली की तरह रहेंगे अचानक से एवी को फिर से अस्तमा की तकलिफ होने लग गई अब कैरन गाड़ी से बाहर आ चुकी थी उसके पास एक गन भी है मार्विन एवी को अपने पास ले रहता है विल लंगडाते हुए ही जो से फाइट करने लग गया था इस फाइट के एड में वो को मार डाला वो अबी को मेडिसिन देते है जो ने सब कुछ किया यह सब मार्विन और शेरल नहीं चाहते थे वो यह आव से भाग जाते है सब कुछ नॉर्मल हुआ विल एबी कैरन फिर से एक साथ है इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज चेस लाइक कर दीजएगा बहुत सारी इस तरह की मूवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल ने डिविशन आयकोद नावन में मत भूलेगा हम वीज़े मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे